हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम एक नए सीरीज की शुरुआत करने वाले हैं, जिसमें बिहार के विभिन्न जिलों के बारे में हम लोग सीखेंगे और जानेंगे कि आखिर इन जिलों में क्या है और क्या नहीं है। तो शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो के साथ। इससे पहले कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और हमारा वीडियो आपको पसंद आता हो तो लाइक भी करें। चलिए देखते हैं आज का यह जिला गया। गया के बारे में हम कुछ अध्ययन करते हैं। गया का अक्षांशीय विस्तार 24 डिग्री 5 मिनट से 24 डिग्री 10 मिनट उत्तर और देशांतरीय विस्तार चौरासी डिग्री 4 मिनट से चौरासी डिग्री 5 मिनट पूर्व की ओर है। साथ ही साथ इसका क्षेत्रफल चार हज़ार नौ सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर है। आप इसे गूगल मैप पर देख सकते हैं, यह एनआईसी का मैप है। तो गूगल मैप में इस प्रकार यह दिखेगा, जिसमें चाकन, गया, बोध गया रूट है और पटना से गया का रूट जो है वो आप यहाँ देख सकते हैं, जो अंठानवे किलोमीटर के लगभग है। ट्रेन से कम समय लगता है और बस से अधिक समय लगेगा। आइए अब देखते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई। स्थापना 3 अक्टूबर अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई, जिसमें गया, नवादा, औरंगाबाद, जहानाबाद और अरवल जिले शामिल थे। साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि गया जब 3 अक्टूबर अठारह सौ पैंसठ में बना और उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आज़ाद हुआ तो गया डिस्ट्रिक्ट जो है स्वतंत्र डिस्ट्रिक्ट के रूप में माना गया और उसमें गया, औरंगाबाद, नवादा, जहानाबाद और अरवल शामिल थे। वक्त के साथ ही साथ गया जिला कई जिलों में विभक्त हो गया, टूट गया। उन्नीस सौ तिहत्तर में नवादा और साथ ही साथ औरंगाबाद में, और उन्नीस सौ छियासी में जहानाबाद टूटकर अलग हुआ। उसके बाद गया का स्वरूप वही का वही है जो वर्तमान में आप देख रहे हैं। परंतु जहानाबाद जिला जो है टूट करके अरवल और जहानाबाद दो जिलों में बट गया। गया जिला का मुख्यालय गया के नाम से ही जाना जाता है, जहां रेलवे स्टेशन, बस स्टेशन और एयरपोर्ट की सुविधा उपलब्ध है, जो बोध गया और गया के बीच में है। अगर अनुमंडल की बात की जाए तो बिहार में कुल 101 अनुमंडल हैं, जिसमें चार अनुमंडल गया के हैं, जिसमें गया सदर, नीमचक बथानी, शेरघाटी और टिकारी आते हैं। इन्हीं चार अनुमंडल को हम गया डिस्ट्रिक्ट में देखते हैं। तो इन अनुमंडल में कुल मिलाकर के 24 प्रखंड हैं। बिहार में कुल 534 प्रखंड हैं, जिसमें गया में आप देख सकते हैं कि 24 प्रखंड वर्तमान में स्थित है। तो गया में गया सदर, बेलागंज, वजीरगंज, मानपुर, बोधगया, टनकुप्पा, फतेहपुर, टेकारी में कोच, टेकारी, गुरारू और परैया, नीमचक बथानी में खिजरसराय, अत्तरी, बथानी, मोहरा और शेरघाटी अनुमंडल में गुरुआ, आमस, बांके बाजार, इमामगंज, डुमरिया, शेरघाटी, डोभी, मोहनपुर एवं बाराचट्टी प्रखंड है। यह 24 प्रखंड गया के हैं जो आपने अनुमंडल के नज़रिए से देखा। इसके बाद आइए हम बात करते हैं कि गया ज़िले में लोकसभा कितने हैं। तो कुल मिलाकर के गया ज़िले में एक ही लोकसभा है। बिहार में कुल 40 लोकसभा है, जिसमें एक गया का है और इन 40 लोकसभा क्षेत्र में छः एससी के लिए रिजर्व है, जिसमें एक गया भी शामिल है। आइए देखते हैं कि गया का विधानसभा में क्या भागीदारी है। तो कुल मिलाकर के बिहार में 243 विधानसभा है, जिसमें 10 गया में वर्तमान में स्थित है और इन 243 में 40 सीट एससी का है, जिसमें तीन गया में ही आपको मिलेंगे। इन विधानसभाओं में गुरुआ, शेरघाटी, इमामगंज, बाराचट्टी, बोधगया, गया टाउन, टिकारी, बेलागंज, अतरी और वजीरगंज शामिल हैं, जिसमें से आपको इमामगंज, बाराचट्टी और बोधगया एससी के लिए रिजर्व हैं। तो ये था गया में विधानसभा। तो कुल मिलाकर के 10 विधानसभा हैं, जिसमें से आपको तीन विधानसभा क्षेत्र एससी के लिए रिजर्व हैं। तो आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं, लाइक करें और नहीं पसंद आता हो तो डिसलाइक करें, कमेंट करें और हमें कोई सजेशन देना चाहते हैं तो सजेस्ट करें। तो इसी वीडियो में हमने देखा कि गया का स्वरूप क्या है और अगले वीडियो में हम लोग गया के बारे में और भी कुछ जानकारी हासिल करेंगे, जानकारी इकट्ठा करेंगे और देखेंगे कि किस प्रकार से गया जो है इतिहास में और वर्तमान में अपने आप को साबित करता है कि वह किस प्रकार का जिला और क्षेत्र रह चुका है। तो इंतज़ार कीजिए अगले वीडियो का। धन्यवाद।